आज Navratri का दूसरा दिन है। आज दुर्गा माँ के दूसरे अवतार mata bhramacharini की पूजा होती है। माँ ब्रह्मचरिणी प्यार, करुणा और त्याग का प्रतीक है। सती माता का पुनः जन्म हिमालय की बेटी Parvati बन के होता है। इस जन्म में उन्हें नारद मुनि जी तपस्या का मार्ग बताते हैं shiv जी को दोबारा हासिल करने के लिए। पर हिमालय के पुत्री होने के बावजूद अपना सारा राजसीय सुख त्याग करके माता Parvati तपस्या के मार्ग पर निकल जाती है। इन्होंने shiv जी को दोबारा हासिल करने के लिए बहुत ही घोर तप किया है। इनके तपस्या के दौरान एक समय ऐसा आता है जब वो अन्न जल सभी त्याग देती है और तीन हजार वर्षों तक सिर्फ बेलपत्र खाकर ही तपस्या करती है। shiv जी इनके तपस्या से बहुत प्रसन्न होते हैं और इनसे पुनः विवाह करने के लिए तैयार हो जाते हैं। इसलिए आज भी जब भी हम shiv जी की पूजा अर्चना करते हैं तो उन्हें बेलपत्र चढ़ाया जाता है। mata bhramacharini तपस्या का रूप है। उनके नाम में ब्रह्म का मतलब तप है, त्याग है। इसीलिए Navratri के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचरिणी की पूजा की जाती है। इस तपस्या से हमें ये स्वरूप मिलता है कि अगर ज़िंदगी में हमें कुछ भी हासिल करना हो तो उसके लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है।